हाय गाइस, मैं हूं Shikha and welcome back to my YouTube channel guys. तो आज मैं आप लोग को बताने वाली हूं पंद्रह मिनट में आपको इतना गंदा किचन कैसे साफ़ करना है। आज मैंने बहुत गंदा करके रखा हुआ है ताकि मैं आप लोगों को एक्चुअल में बता सकूं कि किचन अगर सिर्फ पंद्रह मिनट आप देते हो तो किचन उसमें चमक जाती है। यहाँ पे जैसा कि मैंने कढ़ाई में सब्जी बनाई थी और उसे मैं खाली कर रही हूँ, तो आप जितने भी बड़े बर्तन हैं उससे छोटे बर्तन में खाली कर लो। और स्लैब यहाँ पे रोटी बनाई थी और ये आटा बचा हुआ था, मतलब पड़ा गिर गया था, तो ये स्लैब पूरा जो है वो मैं सबसे पहले क्लीन कर लूँगी। आ, सबसे पहले एक ऐसा मोटा मोटा सा क्लीन कर लिया जाता है जिससे आपका जो किचन है थोड़ा साफ दिखना स्टार्ट हो जाए। फिर उसके बाद कुछ बर्तन धुले थे धुले थे उसको राइट प्लेस पे मैं लगा रही हूँ। और इसको करने से क्या होता है ना, जब किचन की सफाई करेंगे तो जो साफ़ बर्तन है वो गंदे नहीं होंगे, दोबारा उस पर कुछ गंदगी नहीं पड़ेगी। और उसके बाद जितना भी पानी वगैरह हो एक्सेस वाटर वो सारा वाई वाइप कर लेना है। और ये आप देख रहे होंगे कि टाइल्स वगैरह जो खाना बनाते वक्त थोड़ी सी छिट्टियाँ आ जाती हैं तो उनको हम साफ़ करेंगे और ये हम स्क्रब से साफ़ करेंगे जिससे हम बर्तन धुलते हैं। और इससे धुलने से एडवांटेज ये होता है कि बहुत अच्छे से साफ़ हो जाता है। ज़्यादा गंदा हो तो आप थोड़ा सा विम बार यानी जो भी आप डिश वॉश यूज़ करते हो वो ले सकते हो। और फिर उसके बाद मैं ये गैस स्टोव धुल रही साफ़ कर रही हूँ। तो मेरा गैस स्टोव इतना गंदा नहीं था because मैं पोंछती रहती हूँ। अगर आपका थोड़ा सा गंदा हो तो आप स्क्रब का यूज़ कर सकते हो और अगर चाय वगैरह कुछ स्टेन है तो उसका यूज़ करके आप साफ़ कर सकते हो। उसके बाद अब मुझे स्लैब दोबारा से थोड़ा साफ़ करना है, तो जितना भी खाना वगैरह रखा है उसको मैं अच्छे से अरेंज करके एक एक सामान उठा के मैं स्लैब को जो है वो क्लीन करूँगी। तो आ, सबसे पहले गैस स्टोव क्लीन किया तो जो भी उसकी गंदगी है वो स्लैब पे गिरेगी। फिर स्लैब क्लीन किया तो वो ज़्यादा सही है, वरना सपोज़ कीजिए अगर आपने स्लैब पहले साफ़ किया और इस गैस स्टोव नहीं साफ़ किया तो फिर बाद में फिर से स्लैब गंदी हो जाएगी। तो यहाँ पे आ, मैंने एक बार गीले कपड़े से जो है वो स्लैब पोंछ लिया है अच्छे से। और अभी आप देख रहे होंगे थोड़े पानी के स्टेन है तो इनको हम लोग क्लीन करेंगे एक सूखे कपड़े से, जिससे जो पानी का स्टेन होता है वो सारा चला जाएगा। अब हमें दूसरे तरफ का स्लैब साफ़ करना है तो जितना भी जो सामान है वो हटा ले रही हूँ। और ये दूध थोड़ा सा बचा था, इतने से दूध के लिए इतना बड़ा भगोना भरा हुआ था, तो इसको कटोरी में ट्रांसफ़र करके और मैंने पॉट क्लीन कर लिया है। और अब यहाँ पे दूसरे साइड में भी सेम ऐसे ही करना है, साथ में स्लैब क्लीन करना है। फिर उसके बाद ऊपर टाइल्स क्लीन करनी है, स्लैब क्लीन करना है और सारे सामान को किनारे अच्छे से अरेंज कर देना है ताकि जो जगह है वो ज़्यादा दिखना स्टार्ट हो जाए। तो अभी इस नाइफ़ को हम लोग बाद में अलग जगह पे रखेंगे। इस तरीके से हम इसको क्लीन कर लेंगे। और साथ ही साथ आप देख रहे होंगे विंडो के नीचे की भी जो जगह होती है, मतलब जितना भी टाइल्स आपके एरिया में कवर हो, मतलब जो गंदा हो जाता है वो आपको क्लीन करना चाहिए साथ ही साथ। तो अब मैं यहाँ पे सिंक एरिया के पास का टाइल्स जो है वो क्लीन कर रही हूँ। उसको भी जब आप धुलें बर्तन तो ज़रूर साफ़ करें, आ, क्योंकि उसमें स्टेन्स वगैरह हो जाते हैं और बर्तन धुलते समय छिट्टियाँ आ जाती हैं। और ये मैं आ, जो गैस स्टोव है उसके आ, जो बर्नर के ऊपर स्टैंड रखा जाता है उसको भी क्लीन कर रही हूँ ब्रश से। ब्रश से क्लीन करने का ये फ़ायदा होता है कि जो भी डर्ट जो है वो किनारे जमा हो जाती है वो अच्छे से क्लीन हो जाती है। फिर उसके बाद मैंने लगा दिया। अब जितने भी बर्तन वगैरह हैं वो सब मैं क्लीन करने जा रही हूँ। उससे पहले वो आपने जैसे कि देखा मैंने सिंक वगैरह भी क्लीन किया है। तो अब सारे बर्तन जो है वो मैं, तो आप देख रहे होंगे कि इतने इतने गंदे किचन को मैं वन बाय वन क्लीन करती जा रही हूँ और मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा है। तो अगर आप कुकिंग करने के बाद सिर्फ पंद्रह मिनट किचन को देंगे तो आप खुद देखेंगे डिफरेंस कितना होगा। और उसके बाद आपको पंद्रह मिनट देने के बाद आपको मिलेगा कुछ इस तरीके का किचन जो कि दिल को खुश कर देने वाला होगा। गाइज़ आप देख रहे होंगे कि जो स्लैब है वो कितनी ज़्यादा चमक रही है, इतनी शाइन कर रही है और रिफ्लेक्शन जो है वो कितना विजिबल है। आपको कहीं भी वाटर का एक भी स्टेन नहीं दिख रहा होगा। गाइज़ अगर आप सूखे कपड़े का एक बार गीले कपड़े से पोंछने के बाद सूखे कपड़ा यूज़ करते हैं तो आपको ऐसी ही स्लैब मिलेगी। इतनी चिकनी है कि बिल्कुल भी हाथ जो है वो कहीं भी फंस नहीं रहा है। और आप मुझे बताइएगा कि आपको ये kitchen cleaning वीडियो कैसी लगी। अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए guys bye bye, take care.